श्री शिवाय नमस्तुभ्यम सांथियों एक बार पुन्हा स्वागत है आपका आपके अपने चेनल शिव महाप्राणी मंगलवार का दिन हनमान जी को समर्पित होता है और मंगलवार के दिन जो भी इक्षा मन से हनमान जी की पूजन अरचन करता है उन्हें मनाता है उनकी सार मंगलवार को धन प्राप्ति के लिए छोटा सा आसान उपाए शेर करने जा रही हूँ आप अवश्य करें हनमान जी आपकी जो भी मनों कामना होगी वह अवश्य पून करेंगे इसके लिए आपको जादा कुछ नहीं करना आप मंगलवार के दिन सुबह इसनान करके एक बढ़ यानि बर्गत की पेड़ का एक ताजा पत्ता ले लें वैसे दिन भर में कभी भी किया जा सकता है लेकिन सुबह इदी बारा वज़े से पूर्व आप करते हैं तो इसका विशेश फरप्राप्त होता है आप इसे सुद्ध जल से या गंगा जल से धो लें अब इस पत्ते को लेकर जो आपने बढ़का या बर्गत का पता तोड़ा है उसे ले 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 और हनमान जी के मंदिर में जाकर कुछ देर हनमान जी के श्री चर्णों में रखकर तीन वार हनमान चालिशा का पाट करें अब उस पत्ते को सिधे हाथ से हनमान जी के चर्णों से उठा ले और उस पर शुद्ध केसर से श्री राम नाम 11 बार लिखकर हनमान जी के हिदे का थोड़ा सा सिंदूर लगा कर पत्ते को हमेशा अपने पर्स में रखें ध्यान रखें इस उपाय को करती वक्त कोई आपको देख नहीं रहा हो क्योंकि जो देखेगा वो अवश्य टोकेगा कि आप क्या कर रहे हैं और टोकने के बाद हमें उसका फल नहीं प्राप्त होता है जो भी यह उपाय करता है उस उपाय करता को जीवन भर कभी लक्ष्मी की कमी तो होने ही बाली नहीं है हमेशा जीवन भर दन बेवों की उस पर हमेशा क्रपा रहेगी, संपदा उसके पास भरपूर रहेगी, आप भी यह उपाय करें और लक्ष्मी जी की क्रपा अवश्य पाएं, आप पर और आपके पूरे परिवार पर महालक्ष्मी की क्रपा यह ही बनी रहे, ओम नमस्षिवाई